तो दोस्तों कैसे हो आप सब, करते हैं स्वागत आप सभी का हमारे चैनल Technotics World के ऊपर, और मैं आपका होस्ट और दोस्त तुषार। दोस्तों आज देता हूं आपके एक बहुत ही मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन का आंसर। दोस्तों ना जाने कितने लोग ये क्वेश्चन पूछे, ना जाने कितने लोग का ये सेम डाउट था। वैसे तो ये बहुत कॉमन सी चीज है जो सबको पता होती है, लेकिन I don't know why दोस्तों ये मैक्सिमम क्वेश्चन मेरे पास आया था और मुझे लगा कि दोस्तों इस पे वीडियो बना ही दूं। बहुत बेसिक चीज थी पर वीडियो बना ही दूं। दोस्तों बहुत लोगों ने हमसे पूछा कि मोबाइल फोन्स में हमारा जो FM Radio होता है वो जब तक मैं अपने Earphone को इंसर्ट ना करूं, अपने Earphone के जैक को दोस्तों इंसर्ट ना करूं, तब तक हमारा FM Radio काम क्यों नहीं करता। अब दोस्तों नोकिया के कुछ ऐसे पुराने फोन्स आया करते थे जिसमें FM Radio नहीं होता था। फिर दोस्तों कुछ नए फोन्स आने लगे जिसमें FM Radio होता है। इसका मतलब क्या है कि FM Radio एक सिर्फ ऐप नहीं है, बल्कि इसमें एक हार्डवेयर कंपोनेंट होता है जो कि हमारे फोन में लगा होता है, तभी हमारा FM Radio काम करता है। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा नहीं कि हम किसी में भी ये अगर एप्लीकेशन डाल दूं तो FM Radio चलने लगे। जस्ट एक हार्डवेयर कंपोनेंट होता है जो जिस मोबाइल फोन में होगा उसी में सिर्फ FM Radio चलेंगे। अब दोस्तों इसके बाद आप देखे होंगे कि जितने भी रेडियोज आते थे उनमें एंटीनाज होते थे उस फ्रीक्वेंसी को कैचअप करने के लिए। मैं उन बड़े मेट्रो सिटीज की बात नहीं कर रहा हूं लाइक दिल्ली एंड मुंबई, जहां पे हर एक मेट्रो स्टेशन होती है और वहां पे फ्रीक्वेंसी इतनी ज्यादा होती है कि अगर इतू सा भी अगर एक एंटीना हो तो वो फ्रीक्वेंसी को कैच कर लेगा। दोस्तों हमें बहुत बड़े बड़े एंटीनास की जरूरत पड़ती है अगर हम बहुत दूर हैं अगर मेट्रो सिटीज से, तो उस फ्रीक्वेंसी को कैच करने के लिए। अब दोस्तों जो हमारे फोन में जो एंटीना लगे होते हैं अभी के टाइम में, पहले के जमाने में जो फोन स्मार्टफोन भी जो आते थे उसमें एक छोटा सा एंटीना साइड में निकला होता था, लेकिन दोस्तों अब के जितने फोन्स आते हैं वो ज्यादातर पीछे का जो बेस उनका होता है उसमें वो एक चिप चिपका देते हैं जो एज अ एंटीना काम करता है। दोस्तों वो एंटीना सिर्फ इतना ही काम करता है कि वो छोटी छोटी फ्रीक्वेंसीज को कैच कर ले, जैसे जीएसएम को, वोल्टी को कैच कर ले और हमारे फोन में नेटवर्क शो करे, टावर शो करे, या फिर जितने दोस्तों हम लोग बैंड्स यूज करते हैं, फिटनेस बैंड वगैरह, उनकी फ्रीक्वेंसीज को वो कैच कर लें। जितने भी ब्लूटूथ डिवाइसेस करते हैं उनकी तो अलग ही कहानी है। तो दोस्तों वो सिर्फ उसके लिए ही पर्टिकुलरली वो बना होता है कि छोटी छोटी फ्रीक्वेंसीज को कैच कर लें। लेकिन दोस्तों अगर पर्टिकुलरली अगर हमें एफएम सुनना है तो हमें उसके लिए एक अलग से एंटीना लगाने की जरूरत पड़ेगी एक अच्छे फ्रीक्वेंसी को कैच करने के लिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप अच्छा स्मार्टफोन लेते हो और उसमें अगर खराब क्वालिटी है तो आप कहोगे कि ये स्टेशंस को कैच नहीं कर पाते। तो दोस्तों उस चीज को डिफेंड करने के लिए, एक अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि एक फोन में एंटीना होना चाहिए। अब दोस्तों जितने भी कंपनीज होती हैं मोबाइल फोन्स की, उनके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि वो एक एंटीना प्रोवाइड करें जिसको आप अपने जैक में इंसर्ट करा लो और फिर सुनो एक रेडियो एकदम मस्त।
दोस्तों लेकिन ऐसा करने में जो उनका एक्सपेंस है, जो उनका हार्डवेयर कंपोनेंट एक्सपेंस है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, वो बढ़ जाएगा और फ़ोन जो होंगे वो और महंगे आने लगेंगे। इसलिए दोस्तों जो चिप होती है एफएम की, उसके वायर को उन लोगों ने ऑप्शन दे दिया हमारे जैक में इंसर्ट करने का। It mean जब भी हम अपने जैक में कुछ भी लगाते हैं दोस्तों, तो वो वायर्स जो होते हैं, जो भी हम इंसर्ट करते हैं, वो एज अ एंटीना परफॉर्म करने लगता है, एज एंटीना बिहेव करने लगता है, और जो हमारे फ़ोन के जो सिग्नल्स होते हैं वो बहुत अच्छे आने लगते हैं। अब दोस्तों बहुत लोग ऐसे होते हैं जो जैक के ऊपर एक कॉपर का हल्का सा वाइंडिंग करके और तब इंसर्ट करते हैं तो और अच्छी सिग्नल मिलती है, because वो कॉपर वायर ऊपर लगा देते हैं तो उसकी कनेक्टिविटी और अच्छी हो जाती है। ऐसा करना गलत है, जैक खराब हो जाते हैं, बट एक अच्छा ऑप्शन है कॉपर वायर को लगाना। तो दोस्तों होता बस यही है कि हमारे जो जैक्स होते हैं जो ईयरफोन्स के, उसमें वो कनेक्टेड होता है हमारे उस चिप से जो कि FM Radio के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसीलिए दोस्तों ईयरफोन को लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है एफएम सुनते वक्त, ताकि हमें एक अच्छी क्वालिटी मिल सके और जब हम जैक में इंसर्ट करें अपने ईयरफोन के पिन को तो टू इन वन वो परफॉर्म कर सके, हम गाना भी सुन सके और दोस्तों साथ ही साथ as a antenna, as a signal receiver भी वो काम कर सके। तो I hope आपको मिल गई होगी बहुत ज़्यादा नॉलेज इसी बारे में कि FM Radio तब तक हमारे फ़ोन में क्यों नहीं चलता जब तक हम अपने फ़ोन में ईयरफोन को इंसर्ट नहीं कराते हैं। तो I hope दोस्तों आपको मिल गई होगी ढेर सारी नॉलेज। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद तो फटाफट से कर दो लाइक कमेंट Share अपने दोस्तों के साथ और चैनल को भी कर दो Subscribe ताकि आपको मिल जाए नोटिफिकेशन जैसे ही हम वीडियोस अपलोड करते हैं।
They said, don't fall, don't forget all the.